Welcome to channel knowledge of pharmacy. Aristozyme liquid syrup और कैप्सूल और ड्रॉप, कैप्सूल और ड्रॉप का आज हम रिव्यू करते हैं। तो ये डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं, यानी डाइजेस्ट एंड पेप्सिन एंजाइम होते हैं। और ब्रांड नेम की बात करें तो अरिस्टोजाइम, Romzyme, Acorzyme. और ये डाइजेस्टिव एंजाइम एक प्रकार के प्रोटीन होते हैं, प्रोटीन होते हैं जो कि भोजन को हाइड्रोलिसिस यानी भोजन को अलग-अलग टुकड़ों में तोड़ने में, ब्रेकडाउन करने में हेल्प करते हैं। जैसे कि जो है सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में तोड़ना। तो ये जो क्या करते हैं, जब ये, ये एंजाइम होते हैं तो उस क्रिया को ये स्पीड अप कर देते हैं, यानी उस क्रिया को बढ़ा देते हैं, स्पीड दे देते हैं, एक्सीलरेट कर देते हैं, तो बढ़ा देते हैं। और ये जो क्रिया होती हैं ये हमारी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल यानी गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल में पूरी होती हैं। तो जो ये डाइजेस्टिव एंजाइम है ये हमारी बॉडी द्वारा सिक्रीट किया जाता है, हमारी बॉडी के पेनक्रियाज द्वारा सिक्रीट किया जाता है। तो किन्हीं कारणवश अगर ये पेनक्रियाज से जो है ये एंजाइम सिक्रीट नहीं हो पा रहा है तो उस समय पेट संबंधी दिक्कतें आ जाती हैं, यानी समस्याएं आ जाती हैं। तो डॉक्टर पेशेंट को डायरेक्ट इस सिरप या कैप्सूल या फिर ड्रॉप के थ्रू जो है ये एंजाइम को देते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि इसका यूज कहाँ कहाँ पर है। तो ट्रीट ऑफ digestive disorder, जो डाइजेस्टिव सिस्टम संबंधी अपच संबंधी डिसऑर्डर है उसमें इसको प्रयोग में लिया जाता है। जैसे कि indigestion, indigestion मतलब अपच, यानी खाना ना पचना, खाना ना पचने में भी, भी इसका प्रयोग में लिया जाता है। या stomach fullness, आपको लगेगा कि पेट भरा भरा है और आपका खाना खाने का मूड नहीं होगा या खाना खाने का मन नहीं कर, करेगा, तो उसमें भी इसको दिया जाता है। या Flatulence मतलब गैस बनना, पेट फूला रहना और गैस पास ना होना में भी इसको प्रयोग में लाया जाता है। या stomach indigestion, stomach indigestion मतलब जो है स्टार्च मंड का ना पचना में भी इसको प्रयोग में लाते हैं। या हिचकी, हिचकी को रोकने के लिए भी प्रयोग में लाया जाता है। या गैस, Gastric trouble, इसमें गैस, गैस की समस्या होती है, गैस्ट्रिक समस्या या परेशानी होती है तो उसमें भी प्रयोग में लाया जाता है। या Weight gain में, यानी वजन को बढ़ाने में भी इसको प्रयोग में लाया जाता है। तो वजन को बढ़ाने के लिए ये अच्छा फ़ायदेमंद साबित होता है, लेकिन ध्यान ये देना है कि वजन को बढ़ाते समय जो है जब इसको लें तो अच्छा भोजन लें, यानी अच्छी डाइट लें, क्योंकि इसको जब ले लेंगे तो ये जब भोजन अच्छा रहेगा तो भोजन, भोजन अगर समय से और अच्छा भोजन लेते हैं तभी तो वेट बढ़ेगा, क्योंकि ये पचाने का काम करता है। और <clears throat> Dyspesia एक बीमारी होती है, इसमें मिडिल स्टमक में दर्द रहता है, तो अपर मिडिल स्टमक में दर्द रहता है तो उसमें भी प्रयोग में लिया जाता है। वहीं कुछ इसके साइड इफेक्ट की बात करते हैं तो डार्क ब्लैक कलर का जो है स्टूल आ सकता है, यानी मल आ सकता है, stomach upset हो सकता है, abdominal pain यानी पेट में दर्द हो सकता है, stomach irritation हो सकता है, burning sensation यानी जलन का एहसास हो सकता है, constipation कब्ज हो सकता है, या फिर डायरिया हो सकता है, damage in throat, blister in skin या स्किन rashes, ये इसके कुछ साइड इफेक्ट हैं। वहीं कुछ precaution की बात कर लेते हैं तो पेट या आंत संबंधी जिसको दिक्कत है तो डॉक्टर से कंसल्ट कर लेना चाहिए। वहीं प्रेगनेंसी या ब्रेस्ट फीडिंग जो ब्रेस्ट फीडिंग जो महिलाएं हैं या इस सिरप से जिसको एलर्जिक कंडीशन हो या अल्कोहल या ड्राइविंग करता हो तब भी डॉक्टर से संपर्क करके ही इसको लेना चाहिए। वहीं इसके डोजेज की बात करते हैं तो ये सिरप जो है टेन एम एल दो टाइम यानी आफ्टर मील, खाने आफ्टर मील के बाद दस दस एम एल दोनों टाइम लेना चाहिए। वहीं कैप्सूल की बात करें तो एक एक कैप्सूल दोनों टाइम ले डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। और ड्रॉप की बात करें तो ये बच्चों को दिया जाता है उनके वेट के अकॉर्डिंग। ओके thanks, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।